दोस्तों लग रहा था कि लाइगर मूवी के रिलीज़ होने के बाद ये जो मूवी है यानी कि कार्तिकेय पार्ट टू, इसके कलेक्शन बहुत ज़्यादा गिर जाएंगे, बहुत इसका फॉल डाउन हो जाएगा। क्योंकि देखो दोस्तों ये जो मूवी है कार्तिकेय, ये हिंदी और तेलुगु दोनों जगह से कमा रही है, बहुत ज़बरदस्त कमा रही है। और ये जो मूवी आई लाइगर, इसको भी हिंदी और तेलुगु की तरफ अच्छा रिस्पॉन्स मिला, लेकिन सिर्फ पहले ही दिन, सिर्फ पहले ही दिन दोस्तों अच्छा रिस्पॉन्स मिला। लेकिन दूसरे दिन अगर हम लोग देखें तो तेलुगु की तरफ इसकी जो कमाई है बहुत ज़्यादा गिर गई, बहुत ज़्यादा। लिटरली गाइस कल्पना नहीं कर सकता कोई, उस ज़बरदस्त तरीके से इसकी कमाई तेलुगु में गिरी है। हालांकि हिंदी में कमाई ठीक ठाक हुई है, लेकिन वो भी मंडे तक मेरे ख्याल से उसका भी गेम ओवर हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों कार्तिकेय के पास एक और हफ्ता आ चुका है एक अच्छा कलेक्शन करने के लिए। दोस्तों ये जो मूवी है मुझे लगता है कि ये पूरे महीने छाई रहेगी और अच्छा कलेक्शन करेगी, लेकिन इसने अपने डे फोर्टीन यानी कि कल के दिन ऑफिशियल कितना कमाया आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। वहीं इसके अलावा आज ये कितना कमा सकते हैं यानी कि थर्ड सैटरडे, पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि हमें सपोर्ट करो, चैनल को यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब करो। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों इसका डे 15 का यानी कि पंद्रहवें दिन का हम लोग प्रिडिक्शन लगाएं क्या हो सकती है कमाई, स्क्रीन कितने हैं इसके पास। उससे पहले एक बार ज़रा नज़र मारते हैं कि 14 दिनों की टोटल वर्ल्ड वाइड की कमाई कितनी हो चुकी है। दोस्तों आपको बता दूं कि 13 दिनों का मैंने आपको अप्रॉक्सीमेटली 89 पॉइंट कुछ करोड़ बताए थे, यानी कि 90 करोड़ रुपए इसका कलेक्शन हो गया था। हालांकि दोस्तों मेकर्स ने तो कल सेलिब्रेशन कर लिया है 100 करोड़ क्लब का एडवांस में। दोस्तों देखो इन लोगों को विश्वास है कि 100 करोड़ हो जाएगा, इसीलिए इन लोगों ने सेलिब्रेशन कर लिया। इस तरीके का प्री सेलिब्रेशन 100 करोड़ का या फिर 1000 करोड़ का ट्रिपल आर ने भी किया था, आप लोगों को याद होगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों सेलिब्रेशन जो हुआ है वो वैलिड है। ऐसा नहीं कि बहुत सी बॉलीवुड मूवीज़ का देखो भाई मूवी फ्लॉप हो रही है लेकिन वो लोग सक्सेस पार्टी दे रहे हैं, अपने आप में भाई साहब हैरत की बात है। अभी दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसकी कल की कमाई कैसी रही ऑफिशियल। दोस्तों अगर हम लोग देखें कि जो ये मूवी है कल के दिन भी अगर हम लोग देखें तो हिंदी में बहुत शोज़ इसके आ, यानी कि लाइगर के लगे हुए थे, जिसके वजह से इसको परफॉर्म करने का मौका कम मिला और उससे पिछले वाले दिन भी कम ही कलेक्शन हुए थे। तो कल तक ये मूवी कम कमाएगी लेकिन आज के दिन फाड़ देगी। कल तक कम कमाई और आज के दिन फाड़ देगी। दोस्तों अगर हम लोग देखें कल का कलेक्शन क्या हिसाब किताब रहा है, एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए ये है नेट इंडिया कलेक्शन। अगर हम लोग लैंग्वेज वाइज देखें तो कल का यानी कि डे फोर्टीन का फ्राइडे का आ, तेलुगु से 67 लाख रुपीस, वहीं हिंदी से 71, यानी कि तेलुगु से आगे निकल चुका है भाई साहब हिंदी वाला वर्जन। तभी यहाँ पे जो जो nikhilSiddharth है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से गाइस प्रमोशन कर रहे हैं। मुंबई गए, दिल्ली गए, कहाँ कहाँ नहीं गए हिंदी वाले वर्जन को प्रमोट करने के लिए, और तोहफा भी सामने मिला। अभी गाइस हम लोग देखते हैं कि कल का इसका जो कलेक्शन है एज आ वर्ल्ड वाइड कितना रहा, तो 2.70 करोड़, जी गाइस दो करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई रही, जो मेरे हिसाब से एक बहुत ज़्यादा बेहतरीन नंबर है। अगर हम लोग कल की कमाई को जोड़ लें तो 92.50 करोड़ रुपए इसकी कमाई हो चुकी है।
बानवे करोड़ पचास लाख रुपए आप लोग मान सकते हो। हालांकि ट्रेड फिगर के हिसाब से 87 करोड़ रुपए हुआ है, लेकिन हम प्रोड्यूसर फिगर मानेंगे तो कहीं ना कहीं दोस्तों 92.50 करोड़ रुपए इसका अब तक का कलेक्शन हो चुका है, यानी कि चौदह दिनों का। अभी बात करते हैं कि इसके पास शोज़ कितने हैं आज के दिन, यानी कि ऑन डे 15, और ये कितना कमा सकती है। दोस्तों आपको बताना चाहता हूं जिम्मेदारी से कि 110% की कमाई में जंप लगने वाला है, यानी कि शनिवार के दिन कमाई 100 से भी ज़्यादा गाइस परसेंट से बढ़ने वाली है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि आज इसकी ऑक्यूपेंसी कैसी चल रही है तो तेलुगु में मॉर्निंग की ही 21 रही, आफ्टरनून आप लोग मान सकते हो कि 29% चली गई, और इवनिंग की तो अभी आई नहीं है। अगर दोस्तों हम लोग शोज़ देखें तो हैदराबाद में 230 शोज़ है, 230 शोज़, यानी कि ये जो वीकेंड है यहाँ पे थोड़ा लाइगर मतलब शोज़ के हिसाब से दोस्तों थोड़ा परेशान करेगा, लेकिन मंडे तक इसको इसके जो पुराने शोज़ है वापस मिल जाएंगे। अगर बेंगलुरु की देखें तो 96 शोज़, चेन्नई में 13 शोज़, विजयवाड़ा में 54 शोज़, वरंगल में 26 शोज़, गुंटूर में 13, विशाखापट्टनम में 64। अभी देखते हैं गाइस हिंदी का क्या है हिसाब किताब। हिंदी की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है अप्रॉक्सीमेटली 10%, आफ्टरनून की आप लोग मान सकते हो कि अराउंड 14 टू 15% की ऑक्यूपेंसी रही, अभी इवनिंग की आई नहीं है। तो गाइस अगर हम लोग देखें कार्तिकेय पार्ट टू का मुंबई में कितना शोज है, 161। जी हाँ गाइस 161 शोज है, यानी कि शोज कोई बड़े नहीं, शोज उतने ही हैं, लेकिन ऑक्यूपेंसी अच्छी है। दिल्ली एनसीआर में 209 शोज, 209 शोज, पुणे में 74, बेंगलुरु में 22, हैदराबाद में 4, कोलकाता में 64, अहमदाबाद में 104, चेन्नई में हिंदी वाले 7 शोज, सूरत में 56 शोज, जयपुर में 50 शोज। तो इस तरीके से इसके पास शोज है। और गाइस मुझे लगता है कि जो हिंदी की कमाई है वो इतनी बढ़ जाएगी डबल से भी ज़्यादा। मेरा मानना है कि दोस्तों अराउंड डेढ़ करोड़ या फिर 1.70 करोड़, एक करोड़ साठ लाख रुपए तक ये मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में कमा सकती है। एक करोड़ साठ से एक करोड़ सत्तर लाख रुपए के बीच में ऑन डे 15, यानी कि अपने शनिवार के दिन। तो बहुत अच्छा जंप ये लगता हुआ दिखाई देगा हिंदी में। और अराउंड इतने ही, जी हाँ गाइस, इतने ही जो कमाई है तेलुगु वाले वर्जन में भी हो सकती है, यानी कि दोनों का लेवल अब बिल्कुल सामान्य हो गया। तीन से साढ़े तीन करोड़ मेरा प्रिडिक्शन रहेगा आज के लिए। अपने प्रिडिक्शन को कमेंट में दो, और अगर ये इतना कमा लेती है तो मेरा मानना है कि गाइस काफ़ी अच्छी कमाई हो जाएगी। और एज अ वर्ल्ड वाइड चार साढ़े चार करोड़ ये कमा सकती है, तो अराउंड 97 करोड़ रुपए के समथिंग गाइस इसकी कमाई हो जाएगी वर्ल्ड वाइड। तो संडे के दिन 100 करोड़ हो जाएगा ऑफिशियली। आपका क्या है कहना बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।